नमस्कार आप सभी को RAJASTHAN CLASSES के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पर आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। देखिए दोस्तों, राजस्थान GK जो कि अपनी रात को डेली 9 बजे की क्लास होती है, एमसीक्यूज लेवल रहेगा, आपका टेस्ट रहेगा, बेहतरीन क्वेश्चन का संग्रह यहाँ पे कलेक्शन होने वाला है। बस उम्मीद जताई जा रही है कि आप इस क्लास के एंड तक हमारे साथ जुड़े रहेंगे और देखेंगे कि कैसे कैसे क्वेश्चन अपने पूछे जाते हैं एग्जाम में भी। अच्छा, ज्वाइन नहीं किया है वेबसाइट को, वेबसाइट के लिए आपका जो है लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है, वहां से भी दे सकते हो और टेलीग्राम को भी आप ज्वाइन कर सकते हो, इस नाम से है at the rate RAJASTHAN CLASSES। और आप अगर व्हाट्सएप ग्रुप को ज्वाइन करना चाहते हैं तो यहाँ पे मैसेज आपको करना है, पहले क्लास देख लीजिएगा, बाद में कर लेना, ठीक है। और अपना नाम और जिला लिख के मैसेज करना है। चलिए, पहला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर बिल्कुल इजी लेवल से पूछा जा रहा है कि भाई राजा पाबू जी का जो चित्र है ना, व्यक्ति चित्र, मतलब कि आदमकद चित्र है ना, आदमकद जो चित्र है ना, ये कौन सी शैली का है? ध्यान रखना दोस्तों, अजमेर शैली का है। किसका है? अजमेर शैली का है। चित्रकार कौन थे यहाँ के? चांद खान। चित्रकार कौन थे दोस्तों? चांद खान थे यहाँ पे, ठीक है। ध्यान रखना, काफी महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपका ये भी आपका, ठीक है। तो राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा सी ऑप्शन। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आता है, किस मंदिर की बनावट जो है ना मकबरे की जैसी है? किस मंदिर की बनावट मकबरे के जैसी है? बहुत ही शानदार क्वेश्चन है। गोगामेड़ी मंदिर कहाँ पे? बोले सर नोहर में। नोहर कहाँ पे? बोले सर नोहर जो है ये हनुमानगढ़ में है। और सर्पों के देवता इनको कहा जाता है, सर्पों के देवता भी कहा जाता है, मतलब गोगा जी को। गोगा जी का यहाँ पे समाधि स्थल है, ठीक है। और जहार भी, भी बोलते हैं। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, बस क्लास के एंड तक जुड़े रहना है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ जाता है कि भाई स्वयं की जनसंख्या नीति घोषित करने वाला राज्य का जो, सॉरी देश का जो पहला राज्य है ना वो राजस्थान है, है ना, पता ही है, सीधी सी बात है। नहीं, पहला राज्य नहीं है। देखिए, स्वयं की जनसंख्या नीति घोषित करने वाला राजस्थान देश का कौन सा राज्य है? मतलब पहला, दूसरा, तीसरा, चौथा। पहला है आंध्र प्रदेश दोस्तों, पहला कौन सा है? आंध्र प्रदेश है। दूसरा कौन सा है? अपना राजस्थान है। तो ये चीज ध्यान रखना, बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन है आपका ये। अगला क्वेश्चन है, जयपुर राज्य मीणा सुधार समिति, सुधार समिति जो है इसका गठन कौन से स्थान पर हुआ? गठन किसकी अध्यक्षता में हुआ? तो पंडित बंशीधर, पंडित बंशीधर शर्मा की अध्यक्षता में होता है दोस्तों इसका गठन, ठीक है। और जैन मुनि जो थे मगन सागर, वे भी यहीं पे थे। तो ध्यान रखना उन्नीस सौ चौरानवे में हुआ था दोस्तों। राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा नीम का थाना कहाँ पे? सीकर में है। ओके सर, भानु सप्तमी पर्व जो है ना दोस्तों ये कब मनाया जाता है? भानु सप्तमी पर्व जो है ये कब मनाया जाता है? तो आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी ऑप्शन। क्या हो जाएगा? डी ऑप्शन, माघ शुक्ला सप्तमी को मनाया जाता है। इसको आप सूर्य सप्तमी भी बोल सकते हैं। जहां तक मुझे याद है आज है या फिर कल ही है सप्तमी, है ना, यही सप्तमी दोस्तों, भानु सप्तमी यही है।
ठीक है, यही तो है ना, हाँ यही तो भानु सप्तमी है, माघ महीने के मतलब शुक्ल सप्तमी की भानु सप्तमी कह लो या सूर्य सप्तमी कह लो, ठीक है। ये गलता जी में बड़ी मुख्य है ये, ठीक है। राजस्थान का नंद कानन किस झील को कहा जाता है? राजस्थान का नंदन कानन जो है ये सिलीसेढ़ झील को कहा जाता है, जो कि अपने कहाँ पर है, अलवर में है दोस्तों, ठीक है। अरावली से घिरी हुई है। यहाँ पे लेक पैलेस भी बना हुआ है जो विनय सिंह ने बनाया था 1845 में। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को याद रखनी है। नंबर 107 है, शंकर घटा शिलालेख किस नदी के किनारे प्राप्त हुआ? शंकर घटा शिलालेख जो है कौन सी नदी के किनारे प्राप्त हुआ? तो ये हुआ दोस्तों गंभीरी नदी के किनारे। अच्छा सर, ये वही है क्या जो अपने चित्तौड़गढ़ में प्राप्त हुआ? हाँ जी, ये वही शिलालेख है। बी ऑप्शन आपका लॉक हो जाएगा। किस समाचार समाचार पत्र के माध्यम से विजय सिंह पथिक ने बिजोलिया किसान आंदोलन को भारत में चर्चित बनाया? ये हमने कई बार पढ़ा, आपने भी पढ़ा है वैसे। तो ये समाचार पत्र जो है ये है अपना प्रताप, नहीं सर, तो प्रताप ये है भैया जिसका गणेश शंकर विद्यार्थी, जिसका संकलन करता कह सकते, गणेश शंकर विद्यार्थी नहीं इसको वैसे क्या किया था, आ, मतलब इसकी स्थापना करी थी या फिर शुरुआत करी थी कानपुर से, ठीक है। किशनगढ़ शैली पर कब डाक टिकट जारी किया गया? किशनगढ़ शैली पर डाक टिकट जारी किया गया दोस्तों बनी ठनी पर कब किया गया ये आपको बताना है। बोले सर 5 मई के दिन 1973 को ये हुआ, जब बाघ परियोजना शुरू हुई थी ना उसी समय। तो राइट आंसर आप सही का हो जाएगा बी ऑप्शन। और कितने पैसे का है? 20 पैसे का, मात्र 20 पैसे का ये है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान में आलनिया के प्रागैतिहासिक चित्रों की खोज जो है वो किसने करी? राजस्थान में आलनिया के प्रागैतिहासिक चित्रों की खोज किसने की थी? डी एच गार्डन है, नहीं सर। वी एस वाकणकर ने, नहीं सर। एस कुमार भी नहीं होगा। राइट आंसर हो जाएगा जगत नारायण, डी ऑप्शन। आलनिया ये क्षेत्र कहाँ पे? बोले सर कोटा जिले में है। ओके सर, ध्यान रखेंगे, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है। अगला है, नाथ द्वारा का राधा कृष्ण नृत्य जो है ना ये परंपरा का नृत्य है। आ, किस परंपरा का नृत्य है दोस्तों ये बता दीजिएगा। पेजन नृत्य ये, हाँ, डांग नृत्य या द्विचक्री नृत्य या फिर चरी नृत्य, तो डांग नृत्य हो जाएगा आप सभी का right answer, B option lock हो जाएगा। पुरुष महिला दोनों युगल में ये करते हैं नृत्य और ये होली के अवसर पर ये नृत्य होता है वैसे, ठीक है। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है, देखिए जरा, पंडित हरिनारायण शर्मा कौन से राज्य से संबंध रखते थे? पंडित हरिनारायण शर्मा अलवर राज्य से संबंध रखते थे। इन्होंने अलवर प्रजामंडल की स्थापना में बड़ा ही महत्वपूर्ण योगदान योगदान दिया। इनके साथ थे कुंज बिहारी, इनके साथ कौन थे? कुंज बिहारी भी इनके साथ में थे। 1938 की बात है जब इन्होंने प्रजामंडल की स्थापना करी थी। ए ऑप्शन आपका लॉक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जैसलमेर में स्थित पार्श्वनाथ मंदिर में कुल कितनी मूर्तियां हैं? दोस्तों ये क्वेश्चन लाजवाब है। लाजवाब का मतलब होता है बड़ा ही बड़ा ही लाजवाब क्वेश्चन। लाजवाब का मतलब होता है बड़ा ही लाजवाब क्वेश्चन है ना।
चलिए बताइए, शानदार जानदार क्वेश्चन का राइट आंसर। चलिए मनोरंजन होना चाहिए थोड़ा बहुत, है ना। तो डी ऑप्शन आपका लॉक हो जाएगा 1235। कहने का मतलब महत्वपूर्ण क्वेश्चन था आपके लिए ये, मेरे कहने का मतलब ये था, ठीक है, ऐसा नहीं कि मतलब ये वो है ना। देखिए इसके शिल्पकार की बात करें ना, मैंने शिल्पकार की आपसे बात नहीं करी, तो शिल्पकार धन्ना थे, धन्ना नामक एक शिल्पकार थे। लक्ष्मण सिंह के समय इसका निर्माण हुआ था। किसका, किसकी बात करें अपन, अपन बात करें जैसलमेर के पार्श्वनाथ मंदिर की। किस समाचार पत्र के माध्यम से विजय सिंह पथिक ने, तो ये प्रताप हो जाएगा अपना, ये ऑप्शन अपन ने पढ़ लिया इसके बारे में, ठीक है साहब, ओके। किशनगढ़ शैली पर डाक टिकट जारी, ये भी पढ़ लिया, आलनिया भी पढ़ लिया, रागा रोजिलो। चलिए तीन चार क्वेश्चन अपने ड्रॉप हो गए, खैर कोई ना। किशनगढ़ शैली पर डाक टिकट जो है ना, हो गया ना अपना, ये तो ये हो गया। बताइए अब क्वेश्चन नंबर 117 है, रागारो जिलो। देखिए दोस्तों रागारो जिलो जो है ना, ये किसके द्वारा लिखित ग्रंथ है, ठीक है, और जल्दी से जवाब दे देना है। महाराजा मानसिंह के द्वारा लिखित है। ये महाराजा मानसिंह जोधपुर के शासक हुआ करते थे। ये कौन से शासक थे दोस्तों जोधपुर के महाराजा मानसिंह? ये 1804 से लेकर 1843 तक ये शासक रहे थे, ध्यान रखना। अगला क्वेश्चन है, भामाशाह योजना के तहत सबसे पहले भामाशाह कार्ड कब दिया गया था, कौन से सन में दिया गया था? सबसे पहले दिया गया था संपत्ति देवी को। किसको दिया गया था? संपत्ति देवी को दिया गया था और 15 दिसंबर 2014 को दिया गया था। 2014 राइट आंसर आप सभी का ए ऑप्शन लॉक हो जाएगा। कहाँ से दिया गया था? अजमेर से दिया गया था। सात सहेलियों का मंदिर किस जिले में स्थित है? दोस्तों सहेलियों की बाड़ी के बारे में पूछा जाए, सहेलियों की बाड़ी कहाँ पर है? बोले सर उदयपुर में, ठीक है। तो सात सहेलियों के मंदिर के बारे में पूछा जाए तो झालावाड़ में स्थित है, ठीक है। इसको आप पद्म, पद्मनाभ मंदिर भी बोल सकते हैं, पद्मनाभ मंदिर भी बोल सकते हैं। काफी इंटरेस्टिंग क्वेश्चन था। और अगला क्वेश्चन देखिए, राजस्थान की प्रथम और एकमात्र महिला जिन्हें पद्मश्री व पद्म विभूषण दोनों से नवाजा गया। दोस्तों वनस्थली विद्यापीठ की संचालिका जिन्हें आप कह सकते हैं, पद्मश्री और पद्म विभूषण दोनों इनको मिले थे। 1955 में इनको पद्मश्री मिला था, 1975 में पद्म विभूषण मिला था। और राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा श्रीमती रतन शास्त्री, जो कि हीरालाल शास्त्री जी की धर्मपत्नी थी। अगला क्वेश्चन 121, गोसाई गिरधारी लाल किस शैली के चित्रकार हुए थे? बताइए दोस्तों। बूंदी, कोटा, किशनगढ़ या इनमें से कोई नहीं। मैं आपको बता देता हूँ, देखिए एक, एक तो कन्हैया लाल, इनके साथी लच्छी राम है ना, लच्छी राम भी थे, रघुनाथ जैसे, रघुनाथ, लच्छी राम और डालू, ये सभी कोटा शैली के चित्रकार हुए थे, गोसाई गिरधारी लाल वगैरह, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, भंवाल माता का मंदिर जो है ना, ये कौन सी सदी का बना हुआ है, ये बताओ जरा जल्दी से बता देना है आप सभी को। और नागौर जिले में भंवाल माता का मंदिर नागौर के भी मेड़ता में है, तो यहाँ पे राइट आंसर 11वीं सदी का हो जाएगा, बी ऑप्शन यहाँ पे करेक्ट आपका हो जाएगा। वैज्ञानिक नाम अलेक्जेंड्रिया पैराकीट किसे कहा जाता है? देखिए दोस्तों, वैज्ञानिक नाम अलेक्जेंड्रिया पैराकीट जो किसे कहा जाता है, हीरामन तोते को, या फिर टुइया तोते को, या गागरोनी तोते को, या फिर उपरोक्त सभी। तो उपरोक्त सभी यहाँ पे लॉक हो जाएगा। और इसको तो अपने हजारों बार पढ़ लिया होगा। गागरोनी तोता, टुइया तोता और हीरामन तोता एक ही बात है। इसका वैज्ञानिक नाम अलेक्जेंड्रिया पैराकीट है, जिसको आप मानव की हूबहू आवाज़ बोल सकते हैं, जैसे आप हिंदुओं का आकाश लोचन भी बोल सकते हैं। जैसलमेर में अमीरा गांव है दोस्तों, ठीक है, और उस अमीरा गांव के निवासी है पेंपे खान। और पेंपे खान जो है ना वो कौन से लोकवाद्य में निपुण है, जो मतलब बढ़िया तरीके से फेमस है, वो आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा सुरनाई। वे सुरनाई जो है ना बढ़िया तरीके से बजाते हैं, बहुत ही सुरीली बजाते हैं। विजय सागर और ट्रेनिंग बांध, ट्रेनिंग नामक भी एक बांध है, ये, ये बांध जो है ना किस जिले में बने हुए हैं ये आप सभी को बताना है। राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा अलवर। दोस्तों ट्रेनिंग बांध जो है ना, ये ट्रेनिंग बांध और विजय सागर बांध ये अलवर जिले में है, ठीक है, तो ध्यान रखना काफ़ी महत्वपूर्ण। एक नारायण सागर बांध वो भी इसी, अ, अलवर में है, ठीक है, नारायण सागर बांध जो कि वो है ना, वो क्या है आपको पता है, यहाँ का वो माना जाता है हाँ, सरोवर। अ, अगला क्वेश्चन है, ये अमृत सरोवर माना जाता है ना। अगला क्वेश्चन है 126, राजस्थान हिंदी ग्रंथ अकादमी की स्थापना कब की जाती है बताइए। राजस्थान हिंदी ग्रंथ अकादमी की स्थापना कब की गई ये आपको बताना है। कहाँ पर की गई? बोले सर ये तो जयपुर में करी गई। अच्छा कब की गई? 15 जुलाई उन्नीस सौ उनसत्तर को करी गई, मतलब सी ऑप्शन आपका लॉक हो जाएगा। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर, राज्य के प्रथम राज्यपाल जिन्होंने अपने पद से त्याग पत्र दे दिया। राज्य के प्रथम राज्यपाल जिन्होंने अपने पद से त्याग पत्र दे दिया, डॉक्टर संपूर्णानंद, श्री सरदार हुकुम सिंह, श्री सरदार जोगेंद्र सिंह या सुखदेव प्रसाद। देखिए मैंने इनके बारे में भी आपको कई बार बताया कि जोगेंद्र सिंह जी जो थे उन्होंने अपने पद से पद का मतलब जो अपना कार्यकाल पूरा नहीं हुआ उससे पहले ही अपने पद से त्याग पत्र दे दिया। ये जुलाई में लगे थे राज्यपाल, ठीक है, उन्नीस सौ बहत्तर नियुक्त हुए थे और उन्नीस सौ सतहत्तर, सतहत्तर में होने ही वाले थे जुलाई में, लेकिन फरवरी में इन्होंने क्या कर दिया, त्याग पत्र दे दिया था। ओके ना। अगला क्वेश्चन है, हवा बंगला कौन से जिले में, बताइए जरा। हवा बंगला जो है ना ये किस जिले में स्थित है? आपने तो बोल दिया सर ये हवा बंगला अजमेर में नहीं बल्कि अलवर में है, तो फिर हमें भी लॉक ही करना पड़ेगा। आपने बोला तो बिल्कुल सही बोला। इसका निर्माण बख्तावर सिंह ने करवाया था, बख्तावरिंग ने करवाया ना, बख्तावरिंग ने करवाया इसका निर्माण। और कहाँ पे करवाया? तिजारा पहाड़ी पर, तिजारा पहाड़ी पर इसका निर्माण करवाया। अगला क्वेश्चन आता है कि जैतून की पत्ती से चाय बनाने की फैक्ट्री किस राज्य में स्थापित की गई? राज्य में नहीं, फैक्ट्री बनाने का मतलब कहाँ पे स्थापित की गई, इनमें से कौन से क्षेत्र में? तो दोस्तों राज्य सरकार द्वारा करी गई। किसके द्वारा? राज्य सरकार द्वारा करी गई, जयपुर में करी गई और की गई जयपुर में और बस्सी में। जयपुर जो है ना, बस्सी वाला जय, जयपुर वाला जो बस्सी है ना, वहाँ पे स्थापित की गई फैक्ट्री। कवि सूर्यमल मिश्रण की किस रचना में बूंदी के महाराजा राव सुरजन सिंह की उपलब्धियों का वर्णन किया गया है, ये आपको बताना है। आ, तो वीर सतसैया, धातु रूपावली या वंश भास्कर, अगर देखा जाए तो ये तीनों की तीनों सूर्यमल मिश्रण की ही है। क्या सूर्यमल मिश्रण की ही आ, ये रचनाएं हैं।
वंश भास्कर की बात करें, सी ऑप्शन लॉक हो जाएगा। सूर्यमल मिश्रण की कौन सी रचना है जो बूंदी के महाराजा राव सुरजन सिंह की उपलब्धियों का वर्णन किया गया? वंश भास्कर में किया गया, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, अगले क्वेश्चन को देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, राजस्थान प्राच्य विद्या प्रतिष्ठान कहाँ पर स्थित है? राजस्थान प्राच्य विद्या प्रतिष्ठान जो है ना, ये कहाँ पर स्थित है? इसका जवाब आपको देना है, जल्दी से बता दीजिएगा, बहुत ही आसान सा क्वेश्चन है, जल्दी बताइए। वंश भास्कर करें क्या लॉक? वंश भास्कर कर दिया ना, अब इसका जवाब दो, राजस्थान राज्य विद्या प्रतिष्ठान कहाँ पर स्थित है? भरतपुर, जोधपुर, बांसवाड़ा, जयपुर। सर यहाँ पे तो जोधपुर ही होगा प्राच्य विद्या प्रतिष्ठान। दोस्तों इसकी स्थापना उन्नीस सौ इक्यावन में हुई थी, ठीक है, ध्यान रखना उन्नीस सौ इक्यावन ईस्वी में यहाँ पे इसकी स्थापना होती है। सेनानाई और सदना जी किसके शिष्य थे? दादू जी के, रामानंद जी के, रामानुजाचार्य के या भर्तरी के? तो राइट आंसर आप सभी का हो जाएगा रामानंद जी के। सेनानाई और सदना जी किसके शिष्य थे? रामानंद जी के शिष्य थे। और दोस्तों कबीर थे, धन्ना जी थे, पीपा जी थे, ये रैदास वगैरह सभी इन्हीं के शिष्य थे रामानंद जी के। कबीर, धन्ना जी, पीपा जी, सेना सेना जी, सदना जी, रैदास जी। ओके, बैराना नामक पहाड़ी जो है ना, किस गुफा, ये पैर पहाड़ी जो गुफा है किस जिले में, इसके बारे में क्या ही बात करें यार, कितनी बार अपन ने इसके बारे में बात भी करी और बहुत ही इंपॉर्टेंट आसान क्वेश्चन भी है। जयपुर में ही स्थित है, यहाँ पे दादू जी रहा करते थे, ठीक है। और अगला क्वेश्चन है, मीरपुर मंदिर किस जिले में स्थित है? देखिए दोस्तों मीरपुर जो मंदिर है ना, कौन से जिले में स्थित है? सिरोही में, जालोर में, उदयपुर में या इनमें से कोई नहीं। तो मीरपुर मंदिर जो है ना, ये सिरोही जिले में स्थित है। कौन से जिले में? सिरोही जिले में, ठीक है। कलात्मक जैन मंदिर है जो कि सिरणवा की पहाड़ियों में स्थित है ये। अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर आ जाता है, राजस्थान का राज्य गीत कौन सा है? राजस्थान का राज्य गीत कौन सा है? घूमर, केसरिया बालम, प्रियतम प्रदेश, गया या उपरोक्त सभी? केसरिया बालम राइट आंसर हो जाएगा आप सभी का। और सबसे पहले अल्लाह जिलाई बाई के द्वारा गाया गया। अल्लाह जिलाई बाई को राजस्थान की स्वर कोकिला भी आप कह सकते हैं, और ये जो कि बीकानेर से बिलोंग करती थी, ठीक है, ध्यान रखना दोस्तों। अगला क्वेश्चन है, भारत का दूसरा पवन ऊर्जा पार्क राजस्थान के कौन से गांव में स्थापित किया गया? भारत का दूसरा पवन ऊर्जा पार्क राजस्थान के कौन से गांव में स्थापित किया गया? घानेर में, मेड़ता गांव में, या लोद्रवा ग्राम में, या खांद्री ग्राम में? तो राइट आंसर आपका हो जाएगा लोद्रवा ग्राम में। लोद्रवा ग्राम कहाँ पे दोस्तों? ये जैसलमेर में, ठीक है। और पहला कहाँ पे स्थापित किया गया? ये आंध्रा में किया गया। भारत का दूसरा पवन ऊर्जा पार्क लोद्रवा में, लोद्रवा जैसलमेर में, और पहला जो, जो पवन ऊर्जा पार्क है वो आंध्र प्रदेश में किया गया, ठीक है। 137 आपकी स्क्रीन पर आज का सैंतीसवां क्वेश्चन, सुपर फास्ट कर रहा हूँ थोड़ा सा आज, है ना। राजस्थान प्रशासनिक सुधार समिति उन्नीस सौ तिरसठ किसकी अध्यक्षता में गठित हुई? देखिए दोस्तों, हरीश चंद्र माथुर या मोहन मुखर्जी या मीठालाल मेहता या शिव चरण माथुर। राइट आंसर आप सभी का ए ऑप्शन हरीश, हरीश चंद्र माथुर को लॉक करेंगे, ठीक है साहब, okay sir, A option locked हो जाएगा। और अगला क्वेश्चन देखिए, 138 नंबर क्वेश्चन आपकी स्क्रीन पर है। 1920 के दशक में राजनीतिक जागरण के, राजनीतिक जागरण के उद्देश्य से किसने ब्यावर से राजस्थान अखबार का प्रकाशन किया? मतलब कि राजस्थान अखबार का प्रकाशन कहाँ से होता है? बोले सर ब्यावर से होता है। 1920 के दशक में होता है, ठीक है, मतलब 1923 में होता है इसका, ठीक है, और ऋषि दत्त मेहता के द्वारा किया जाता है इसको प्रकाशित। ओके, ध्यान रखेंगे 139 आपकी स्क्रीन पर और जल्दी से जवाब भी बन जाएगा। राज्य की प्रथम वन नीति कैबिनेट द्वारा कब अनुमोदित की गई? राज्य की प्रथम वन नीति कैबिनेट द्वारा कब अनुमोदित की गई? 2006 में, 2008, 2009, 2010। दोस्तों मैंने आपको कई बार बताया वन नीति जो है ना 10 फरवरी 2010 को ही लागू, सॉरी 18 फरवरी 2010 को ही लागू की गई थी, जिसमें ये आ, लिया गया था लक्ष्य कि भाई संपूर्ण भूभाग में 20% से भी अधिक वर्षा वृक्षा आच्छादित भूमि करनी है। अगला क्वेश्चन 141 है ना, मेजा बांध परियोजना का निर्माण किस वर्ष में हुआ था बताइए। मेजा बांध परियोजना का निर्माण कौन से वर्ष में हुआ? उन्नीस सौ बहत्तर, उन्नीस सौ चौहत्तर, उन्नीस सौ छिहत्तर या उन्नीस सौ अठहत्तर। दोस्तों आज की क्लास में थोड़ी सी सुपर फास्ट कर रहा हूँ, क्षमा कीजिएगा क्योंकि लेट भी हूँ और मतलब लेट हो रहा था इसीलिए प्रीमियर दे रहा हूँ आपको। उन्नीस सौ बहत्तर आपका राइट आंसर हो जाएगा। कहाँ पे? बोले सर भीलवाड़ा में है। कौन से गांव में? बोले सर मांडल में है। कौन सी नदी पर? बोले सर गोठारी नदी पर है, ठीक है। Rajasthan state power corporation R S P C L की स्थापना कब की गई थी, ये आपको बताना है। उन्नीस सौ पंचानवे, उन्नीस सौ सत्तानवे, उन्नीस सौ निन्यानवे, उन्नीस सौ तिरानवे। उन्नीस सौ पंचानवे आप सभी का राइट आंसर हो जाएगा ए ऑप्शन। बोले सर ए होगा क्या? हाँ जी ए होगा रे भैया, ए हो जाएगा। चलिए अगला क्वेश्चन आपकी स्क्रीन, हाँ एक सौ इकतालीस दो आगे क्या, कोई बात नहीं, आगे खैर आगे। राजस्थान की प्रथम मुख्य सचिव महिला कौन बनी थी, ये आपको बताना है। श्रीमती दीपिका जैन नहीं सर, श्रीमती सुचेता कृपलानी नहीं, श्रीमती कुशल सिंह बन जाएगा राइट आंसर डी ऑप्शन। ये कब बनी थी? 2009 में पहली मुख्य सचिव महिला बनी थी, ठीक है। और प्रथम मुख्य सचिव कौन बने थे? आ, के राधाकृष्ण बने थे उन्नीस सौ उनपचास में, है ना, ध्यान रखना भैया। अगला क्वेश्चन और 143, सूरज खंड काव्य में किस महान व्यक्तित्व, व्यक्तित्व का जीवन परिचय है? सूरज खंड काव्य में किस महान व्यक्तित्व का जीवन परिचय है? तो आपका राइट आंसर हो जाएगा सूर्यमल मिश्रण का जीवन परिचय है। ये बूंदी के हाड़ा शासक जिनका नाम था महाराव राम सिंह, उनके ये दरबारी कवि थे। वंश भास्कर इन्होंने ही तो लिखा था पिंगल काव्य में, ठीक है, पिंगल काव्य था जो। टांकरिया किस जाति का प्रमुख नृत्य है? देखिए दोस्तों टांकरिया नृत्य है ना, ये कौन सी जाति का नृत्य है? देखिए गरासिया का, भील का या डामोर का या कालबेलियों का। तो कालबेलिया आप सभी का राइट आंसर डी ऑप्शन को लॉक करेंगे। इंडोनी जैसे, जैसे कि पणिहारी, जैसे कि आपको मैं बता देता हूँ बागदिया, ठीक है, ये सारे बागड़िया, ये सारे के सारे इसी कालबेलियाओं के नृत्य हैं। One four five last question आपका, जल्दी से जवाब बनेगा। श्री शिवचरण माथुर राजस्थान के दूसरी बार मुख्यमंत्री बने, कब बने ये आपको बता देना है। 10 मार्च उन्नीस सौ पचासी, उन्नीस सौ अट्ठासी या उन्नीस सौ नवासी या उन्नीस सौ चौरानवे। देखिए दोस्तों पहली बार कब बने थे ये आपको ध्यान रखना है, उन्नीस सौ इक्यासी से लेकर उन्नीस सौ पचासी तक रहे थे। उस समय इन्होंने इस्तीफा दे दिया था उन्नीस सौ इक्यासी से उन्नीस सौ पचासी तक, ठीक है। दूसरी बार ये रहे, ये बीस जनवरी उन्नीस सौ अट्ठासी को बन जाते हैं वापस, ठीक है, और उन्नीस सौ नवासी तक रहते हैं। तो दूसरी बार ये बनते हैं उन्नीस सौ अट्ठासी में। दसवीं शताब्दी में बांसवाड़ा पर किसका शासन था, एक क्वेश्चन और पढ़ लेते हैं अपन। तो ये था चालुक्यों का, परमारों का, सोलंकियों का या फिर प्रतिहारों का। तो परमारों का ही था, आर्थुणा इनकी राजधानी हुआ करती थी दोस्तों, ठीक है। परमार आपका लॉक हो जाएगा। यहाँ पे कई मंदिरों का निर्माण भी कराया गया था, ठीक है। और राजस्थानी भाषा के पाणिनि किन्हें कहा जाता है, इसका राइट आंसर आपको बताना है बाहर आके कमेंट सेक्शन में, ठीक है। और इनका पद्मश्री कब मिला ये भी आपको बताना है, इनको पद्मश्री कब मिला, कौन से सन में मिला ये भी आपको बताना है। कौन थे पाणिनि और इनको पद्मश्री कब मिला ये आपको बताना है। उम्मीद करता हूँ आज की क्लास आपको अच्छी लगी होगी। आज की लिस्ट, आज लिस्ट नहीं आई, आ, नहीं बनी, मतलब लाइट की भी प्रॉब्लम थी और काफ़ी सारी मैं खुद जो है काफ़ी बिजी भी था, तो मतलब आज की लिस्ट नहीं बनी ना, तो कल ये लिस्ट श्योर आपके सामने आ जाएगी। आप सभी का दिल से बहुत बहुत शुक्रिया, बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।